हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 का न्यू अपडेट आया है 25151। इसके बारे में बात करेंगे, इसको कैसे अपडेट करते हैं, इसके अंदर क्या क्या नया फीचर आया है, क्या क्या बग फिक्स हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैं सबसे पहले करंट वर्जन दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको करंट वर्जन दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको करंट वर्जन दिख रहा होगा। अभी आपको मैं इसको अपडेट करके दिखाऊंगा। इसके लिए आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो अपडेट, या तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे भी दिख जाएगा विंडो अपडेट, या तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। दोनों में से कहीं भी क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। अब आपको यहाँ पे चेक फॉर अपडेट दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके केस में भी ये वाला अपडेट आ जाएगा। यही आज के डेट में लेटेस्ट वर्जन है, यही आज के डेट में रिलीज हुआ है। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा 25151। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाउनलोड अनइंस्टॉल, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ऑटोमेटिक ये डाउनलोड होकर इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे रीस्टार्ट के लिए आएगा। तो आपको क्या करना है, रीस्टार्ट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद ये अपडेट हो जाएगा। अब आपको बस यहाँ पे आपको वेट करना है।
रीस्टार्ट होने के बाद ये अपडेट हो गया है। चलिए अब आपको मैं यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे ये अपडेट हो चुका है। यहाँ पे आपको दिख जाएगा 25151। तो इस तरह से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। या नहीं तो आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा अपडेट, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा अपडेट हिस्ट्री, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन ही दिख जाएगा। यहाँ पे जो अपडेट हुआ होगा 25151। इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे डेट भी लिखा हुआ आपको दिख जाएगा। तो इस तरह से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इस अपडेट के अंदर क्या क्या चेंजेस हुआ है। इस अपडेट में कोई भी नया फीचर नहीं है, केवल बग फिक्स हुआ है। क्या क्या बग फिक्स हुआ है वो मैं आपको बता रहा हूँ। फाइल एक्सप्लोरर के अंदर यहाँ पे बग था। बग ये था कि यदि आप कोई फोल्डर के अंदर जाके या नहीं तो किसी भी ड्राइव के अंदर जाके आप यहाँ पे स्क्रॉल अप एंड डाउन करते थे यानी स्क्रॉलिंग करते थे, उसके कारण क्या होता था यहाँ पे टैब बड़ा हो जाता था। मान लीजिए दो या तीन या चार जितना भी टैब आप ओपन करते थे तो यहाँ पे ये टैब बड़ा हो जाता था, ऑटोमेटिक बड़ा हो जाता था। तो इस इशू को इसके अंदर फिक्स कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे एक और बग था, यदि आप टैब के ऊपर आप राइट क्लिक करते थे उसके बाद कहीं और पे आप मूव करते थे तो यहाँ पे ये डिसमिस हो जाता था, यानी ये मेनू हट जाता था, भाग हो जाता था। तो इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। उसके बाद जो बग फिक्स किया है 25145 के अंदर जो बग था वो बग को इसके अंदर फिक्स किया है, यानी उसमें जो बग सब रह गया था, जो बग आ रहा था वो बग इसके अंदर फिक्स कर दिया है। इसके बाद यदि आप विंडोज सिक्योरिटी ऐप के ऊपर आप क्लिक करते थे तो यहाँ पे ऐप क्रैश हो जाता था, तो इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे आपको विंडोज सिक्योरिटी ऐप के अंदर फाइल पाथ आप बेटर तरीके से आप सेट कर सकते हैं। पहले यहाँ पे कुछ इशू आ रहा था तो इस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद यदि आप पहले पोर्ट डिलीट करने की कोशिश करते थे तो यहाँ पे एक एरर आता था, उस एरर को भी यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे कुछ एरर आता था, यदि आप प्रिंट कमांड देते थे तो यहाँ पे प्रिंटिंग कमांड देने के बाद यहाँ पे UWP app के अंदर कुछ एरर आ जाता था, तो उस एरर को यहाँ पे सॉल्व कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद जो इफेक्ट आता है यहाँ पे पहले ब्लर आता था, यानी तो आप नोटिफिकेशन के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो एनिमेशन आता है यहाँ पे ब्लर आता था, यानी प्रॉपर तरीके से सारा क्लियर नहीं आता है। तो पहले इस टाइप का कुछ कुछ लोगों के केस में ये इशू था, तो इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अब आपको वो इशू नहीं दिखेगा। इसके बाद यदि आप कोई गेम खेलते थे तो उस गेम के अंदर यदि एंटी चीट यूज हो रहा है तो यहाँ पे पीसी क्रैश हो जाता था, तो उस इशू को भी यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे एक एरर आता था, यानी एक बग आता था, K mode unexpected not handle the net adapter C X dot system, इस तरह का एरर आता था, तो उस एरर को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे फाइल एक्सप्लोरर के अंदर अभी भी कुछ बग है, यदि अप एरो यूज करते हैं तो यहाँ पे कुछ इशू आता है, तो उस इशू को अभी भी फिक्स नहीं किया, तो बाद में इसको फिक्स करेगा, फ्यूचर अपडेट में इस इशू को फिक्स कर देगा।
यदि आप यहाँ पे डार्क मोड यूज करते हैं तो डार्क मोड में भी यहाँ पे लाइट मोड अनएक्सपेक्टेडली यहाँ पे ऑन हो जाता है, तो इस इशू को भी बाद में फिक्स करेगा। अभी उस इशू को यहाँ पे फिक्स नहीं किया है। तो ये दो इशू है जो फाइल एक्सप्लोरर के अंदर बाद में फिक्स करेगा। इसके बाद यदि आप देखेंगे तो विजेट के अंदर अभी भी यहाँ पे बग है। यदि आप कोई चीज पिंग करके रखते हैं तो यहाँ पे अपडेट नहीं होता है, तो इस इशू को बाद में फीचर में इसको अपडेट कर देंगे, यानी इसको फिक्स कर देगा। अभी भी इसको फिक्स नहीं किया है, इन फीचर इस इशू को यहाँ पे फिक्स कर देगा। बाकी इस अपडेट में अभी आप देख रहे हैं मेरे केस में यहाँ पे ट्रे आइकन नहीं दिख रहा है। यदि आपके केस में भी नहीं दिख रहा है तो कमेंट करके जरूर बताइए, ये बग तो नहीं है इस अपडेट के अंदर, क्योंकि मेरे केस में यहाँ पे अपडेट होने के बाद यहाँ पे ट्रे आइकन गोल हो चुका है। यदि मैं दोबारा यहाँ से ऑन ऑफ करता हूँ, यहाँ पे दोबारा ऑन ऑफ करता हूँ तो यहाँ पे दिख नहीं रहे ट्रे आइकन। आप देख रहे हैं यहाँ पे बंद हो चुका है, यानी हाइड हो चुका है। यदि आपके केस में भी इस तरह का बग आ रहा है तो आप कमेंट करके जरूर बताइए बग है या नहीं। बाकी जो मेन मेन अपडेट था वो मैं सारा कुछ बता चुका हूँ। बाकी यदि आप नोट देखना चाहते हो तो यहाँ से क्लिक करके आप नोट चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सारा डिटेल दिख जाएगा क्या क्या बग फिक्स हुआ है। इस अपडेट के अंदर केवल बग ही फिक्स हुआ है, कोई नया न्यू फीचर नहीं है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं, इसका नोट आप पढ़ सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.